तो रामा ने कहा, देखो, इस रावण के बारे में बहुत सी बुरी चीज़ें हैं, लेकिन वो एक महान भक्त था और वो अपना राज्य बहुत अच्छे से चलाता था। उसने बाकी हर किसी का शोषण किया, जिसके कारण मुझे उसे मारना पड़ा। लेकिन वो एक महान भक्त था। उसके लिए मैं पछतावा कर रहा हूँ कि मैंने एक भक्त को मारा। तो इस व्यक्ति का अनुसरण करना ज़रूरी है और बहुत महत्वपूर्ण है कि वो एक इंसान है। अगर वो भगवान बन जाते हैं तो आप उन्हें दीवार पर लटका देंगे और उन्हें भूल जाएँगे। कोई कभी किसी भगवान का अनुसरण करने की कोशिश नहीं करता। आपको ये बात समझनी होगी। भगवान यानी वो अनुसरण से परे हैं। इंसानों को यही लगता है। अगर कोई इंसान वाकई अच्छा बर्ताव कर रहा है तो स्वाभाविक रूप से हर किसी में चाहत होती है कि मैं ऐसा क्यों नहीं बन सकता। तो ये बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है कि वो एक इंसान है। वो एक राजा थे, उन्होंने अपना राज्य खो दिया और फिर वापस लौटे और अपने राज्य की सारी शानो शौकत छोड़कर
Of his kingdom, just because somebody else was upset.
सिर्फ़ इसीलिए चले गए क्योंकि कोई और दुखी था।
His stepmother was a little upset and she was little behind his back.
उनकी सौतेली माँ थोड़ी दुखी थी और उनकी पीठ पीछे थोड़ी नाराज़गी ज़ाहिर कर रही थी। वो बोले, अगर आप यही चाहती हैं तो मैं चला जाता हूँ।
She said, if this is what you want, I will leave. Well,
इस आदमी का अनुसरण करना ही चाहिए। जब आजकल लोग पागल की तरह सत्ता से चिपके हुए हैं, चाहे कुछ हो जाए, चाहे वो चुनाव हार जाएँ, वो जाना नहीं चाहते।
people are power like crazy today, no matter what, they lose election, they don't want to go.
ऐसे समय में रामा का अनुसरण करना बहुत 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 ज़रूरी है।
At a time like this, emulating is very, very, very important.
तो यह मंदिर क्यों महत्वपूर्ण है?
So why is this temple important?
मंदिर महत्वपूर्ण है क्योंकि काफ़ी हद तक, कम से कम देश के उत्तरी भाग में,
Temple is important because in many ways, at least in the northern part of in south, uh, not so much, this there is there, but not so.
दक्षिण में उतना नहीं है, ये वहाँ भी है, लेकिन उतना नहीं, लेकिन उत्तर में राम उनकी आत्मा है।
But in the north, Rama
और 500 साल पहले जब तुर्की से विदेशी हमलावर और बाद में कुछ मंगोलिया से भी वो आए और उन्होंने एक एक करके सभी मंदिरों को तोड़ डाला।
and five hundred years ago, when foreign invaders and some from Mongolia later on, they came and they systematically went about destroying all the temples, which were ancient temples built long time ago, which was the fundamental force for that society, and put up whatever they wanted to put up hurriedly on top of it.
ये बहुत समय पहले बना एक प्राचीन मंदिर था जो उस समाज के लिए बुनियादी ताकत था। उन्होंने उसे तोड़कर उसके ऊपर जल्दबाजी में अपनी मनचाही चीज़ बना दी।
This dispute has been raging. This dispute has been in the court for, I think, if
ये विवाद धधकता रहा है। ये विवाद अदालत में मेरे ख्याल से, अगर मैं सही हूँ तो 135 सालों से है।
since the British been in the court and going on and on
अंग्रेज़ों के ज़माने से ये अदालत में था और चलता ही जा रहा था। क्योंकि दुर्भाग्य से इस देश में
because we have developed a certain kind of wanting to be politically correct at any cost, in the country.
हमने किसी भी कीमत पर राजनीतिक रूप से सही होने की इच्छा बना ली है। कोई भी जज इस पर फैसला नहीं करना चाहता था।
Has been wanting to take a call on it.
हर कोई इसे आगे बढ़ाता रहा ताकि उसका कार्यकाल खत्म हो जाए और अगला जज इस मुसीबत से निपटे।
So that his term is over, let the
क्योंकि दो समुदाय जमकर आपस में भिड़ रहे हैं कि ये किसकी संपत्ति है।
because uh, two communities are as to
लेकिन अब सुप्रीम कोर्ट ने एक लंबी प्रक्रिया के बाद यह मुकदमा करीब तीन चार दशकों से सुप्रीम कोर्ट में चल रहा था।
But now the Supreme Court, after long process of nearly three to four decades in the it's been going on.
अब सुप्रीम कोर्ट साफ़ तौर पर एक निष्कर्ष पर पहुँचा है, सभी सबूतों को देखते हुए।
Now it came to looking at all the proofs clearly, archaeological proof clearly more than hundred percent it suggests that there was a temple and it was pulled down and hurriedly they put up a building on top of it.
पुरातत्व के सबूत साफ़ तौर पर सौ प्रतिशत ये बताते हैं कि वहाँ एक मंदिर था और उसे ढहाकर जल्दबाजी में उसके ऊपर एक इमारत बना दी गई।
Uh, so they said,
तो उन्होंने कहा कि यहाँ मंदिर बनना चाहिए।
for the other they another piece of land close by within twenty.
दूसरे समुदाय को उन्होंने दूसरी ज़मीन दे दी, जो शायद वहाँ से 20 किलोमीटर के भीतर है। उन्होंने कहा कि आप अपनी जगह वहाँ बनाएँ, इन्हें अपनी जगह यहाँ बनाने दीजिए।
They said you build your So it is not just another temple, resurrection of India's spirit.
तो ये सिर्फ़ एक और मंदिर नहीं है, ये भारत की आत्मा को पुनर्जीवित करना है, क्योंकि ऐसा नहीं है कि सिर्फ़ एक संप्रदाय या धर्म ही राम का आदर करता है।
Because it is not just one particular denomination or religion looks up to Ram. There's a whole lot of people, whole lot of uh, people who belong to other religions who also want to emulate him, who also eulogized him in many, many ways.
बहुत से लोग हैं, बहुत से लोग हैं जो दूसरे धर्मों के हैं, जो उनकी तरह बनना चाहते हैं, जो कई कई रूपों में उनकी सराहना करते हैं।
So in many ways,
तो कई मायनों में Ramayana, राम के जीवन की कथा भारतीय संस्कृति का एक अभिन्न हिस्सा रही है।
the story of Ram been so much a part of
तो ये लगभग एक घायल राष्ट्रीय आत्मा को पुनर्जीवित करने जैसा है।
So it is almost like resurrection of a damaged national spirit.
तो मेरे ख्याल से ये अच्छी बात है कि ऐसा हो रहा है, वरना बिना मतलब दूसरे समुदायों के खिलाफ नफरत जारी रहेगी।
So, uh, I think it's happening because uh, otherwise unnecessary hatred against other communities with this resolution, a whole lot of minds and hearts are cooled off, which is a good for the nation.
इस हल के साथ बहुत से दिलों और दिमागों को ठंडक पहुँची है, जो देश के भविष्य के लिए एक अच्छी बात है, वरना दो समुदायों के बीच लगातार बिना मतलब टकराव चल रहा था।
Going on endlessly between two communities.
तो मेरे ख्याल से एक बड़ी समस्या हल हो गई है।
So I think one major problem settled. So on fifth of August,
तो पाँच अगस्त को वो।